अब बनाने वाले हैं यह बहुती बूटीफुल शोपीस दोस्तों यह एक बड़ शोपीस होगा जिसमें कि हम बर्ड बनाएंगे और उनके छोटे-छोटे बच्चे बनाएंगे तो इस वीडियो को पूरा जुरूर देखिएगा और दोस्तों यह शोपीस आपके होम डेकुर दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं और आपको यह प्यारा सा शोपीस बनाना सिखाते हैं सब्सक्राइब हमने एक कार्डबोर का रोल लिया है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आप चाहें तो यहां पे कोई भी बोतल यूज कर सकते हैं कोई भी प्लास्टिक की और इस तरह से आपको मार्किंग करने हैं किसी भी मारकर से या स्केच्च पेन से आप कर लिजिए गा और उसके बाद में हमें यह इससा कट कर देना है तो यहां पे हमने दूस्तों जुचाको होती है उसका हमने कट करके रख दिया है और यहां पे अब हमें जो दूसरी ची बना ली नहीं इस तरह से और जोसरों उसके बाद में जो हमारे पास जो cardboard का roll था उस पर हमने अच्छे से फेविकॉल लगाना है तो यहाँ पर लेजा लिए चारो तरफ और दोसों इसको कुछ हमें इस तरह से cover करना है और कि इसको हमें अच्छे से पूरा cover कर दिया है क्ले से और यहां पर आप देख सकते हैं कि क्ले हमारी पूरी नए लेकिन दुस्ता हम ने इसको पूरा बाद में लगा दिया है और इसदर नीचे के यह ज़ो हिस्से हैं इन्हें भी आपको इस तरह से बंद कर देना है और जो बीच वाला जो हिस्सा हम ने कट किया था उसको भी हमें अच्छे से बना देना है इस तरह से और इसकी और अंदर के ओर तोड़ा सा गुलू लगा के इसको चिपका देना है और दोस्तों इसको तोड़ा सा और चिकना कर लेना है तो यहां पर दोस्तों हमने जो है यहां पर पानी का इस्तमाल किया है इसमें तोड़ा सा पान लकडी का जो texture होता है वो बना रहे हैं कुछ इसस तरह से आप देख सकते हैं और आपको ऐसा ही आलेना है ये अपने बना लिया कीजी और दोस्तों इसके बाद में यहाँ पे हमने ब्राउन कलर समाल किया है डार्क ब्राउन कलर है और इसको दोस्तों उंगली से ही हमें बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा सा हाइलाइट के लिए लगा देना है चारो तरफ और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे गोल्डन कल क्लिक गुपार्फ 一द लिकिश हैई स्पार्कल कलर होता है. तो आपको इस तरह से लगा देना है। ह navigate टार हो चुका है, और और दोस्तों हम और क्ले लेकर गोल करते हूं हमें चिडिया बनानी है, बड्ड्स, यह बड्स इस कि हम बना रहे हैं आप देख सकते हैं ये इसकी पूंच है और ये इसकी हम इस तरह से आगे जो चोंच होती है वो निकालेंगे और पूंच बनाएंगे सबसे पहले इस तरह से और इसको रखके और इसके बाद में यहां पर हम पंक बनाएंगे इसके जो पर होते हैं विंक्स और इसको हम थोड़ा सा गुलू लगा के चिपका देंगे जिसे की ये बार बार चुटे ना और ये आपको दोने तरफ चिपका के और इसमें जो विंस का जो टेक्सर होता है वो हम डालेंगे इस तरह से आप इसी भी चीज से ये चीज कर सकते हैं ये दोस्तों देखने में अ थोड़ा सा दबा दिया है आपकों की जगा बना दी है और इसमें हम बाद में जो ब्लैक क्ले होती है उसमें लगा देंगे और इसे तरह से आपको दोस्तों पूंच में भी करना है आपको थोड़ा सा जो है इस तरह से लाइनिंग बना देनी है और यहां पर हमने एक बना देनी और बस आपकी जो बड्स के बच्चे हैं बेबी वो बन जाएंगे और इसके बाद में दोस्तों यहाँ पर ब्राउन कलर से हम जो बड्स हैं उनके विंग्स को कलर करेंगे यह भी दोस्तों एक क्राइलिक कलर ही है और कुछ इस तरह से आपको दोनों विंग्स भी लगाना है और दोस्तों उसके बाद में आपको सिर से होते हुए पीछे पूंच तक इस तरह से ले जाना है और यह कलर उपर का थोड़ा सा डार्की होना चाहिए और साइडों में आप थोड़ा साल का रखेंगे और इसी तरह से हम सारी जो birds मनाई हैं हमने birds और babies उनको भी color कर लेंगे आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमने color किया हुआ है वीडियो तोड़ा दोस्तों fast है क्यूंकि कुछ लोग बोलते हैं कि वीडियो बहुत लंबे हो जाते हैं तो आप लोग थोड़ा fast जो है अपनाय कीजिए और पे हमने black जो color है थोड़ा सा highlight के लिए यूस किया है जो radial color होता है वह हम बना रहे हैं यहां यह पे liner कुछ इस तरह से और आपको यह black color ज्यादा नहीं लगाना है बस थोड़ा थोड़ा सा सुर्फ highlight के लिए आप लगाना है यहां पे आप देख सकते हैं हमने सिर पे लगाया है और पंक पे लगाया है और इसकी जो चोंच है वो भी हम यहां पे ब्लैक ही रख रहे हैं आप देख सकते हैं यह चड़िया हमारी कुछ इस तरह की बनकर रेडी हो चुकी है और अब दोस्तों यहां पे इसकी आखे हम बना बस simply यहां पर एक color से ही इनकी आखे बना दी है और दोस्तों थोड़ा सा white color इनके wings पर हम लगाएंगे जो कि दोस्तों देखने में काफी ज़्यादा अच्छा लगने लगता है आप देख सकते हैं थोड़ा से dot dot इनके wings पर रखे हुए हैं तो यह इस तरह से हमें थोड़ा थोड़ा सा लगा देना जादा नहीं लगाना है और ऐसी हमें सारी birds और babies के साथ में करना है और यह दोस्तों हमने बड़ी बड़ पर लगा दी है और इसके बाद में दोस्तों यहां पर हमारे पास कुछ जो है आर्टिफिशल प्लांट्स हैं और इसको हम चिपकाएंगे ग्लूगन की साहता से तो यह दोस्तों एक पेड़ हमने इस तरह चिपकाया है और दूसरा पेड़ हम इस तरह चिपकाएंगे और दोस्तों यह आप चाहें तो डिरेक्ट एमसील से या क्ले से भी इसको चिपका सकते हैं लेकिन दोस्तों अच्छा रहागा कि आप पहले ग्लूगन से चिपका ले और इनकी branches बनाने के लिए क्योंकि दोस्तों यह ऐसे ही आप देख सकते हैं जैसे यह लगे हुए हैं यह ऐसे थोड़े से भद्दे लग रहे हैं और इसमें हम थोड़ा सा जो wooden जो effect होता है वो लाने के लिए यहाँ पे थोड़ी थोड़ी सी branches बनाएंगे और जिसके लिए यहाँ पे दोस्तों हमने अलग से थोड़ी सी clay लिए हैं आप देख सकते हैं और कुछ इस तरह से जहाँ पे हमने जो plants लगाए हुए हैं उसी में हमें इस तरह से बना देनी हैं और इनके नीचे हम इस तरह से यह जब clay लगा देंगे यह थोड़ा सा दिखने में और भी अच्छा लगने लगता है कि दोस्तों आप देख सकते हैं अभी कि यह जो plants लगे हुए हैं वो थोड़े से बद्दे दिख रहे हैं और इनको हम इस तरह से लगा के और कलर कर देंगे तो यह दोस्तों और भी ज्यादा सुन्दर लगने लगेंगे सारी चीज़े और यह दोस्तों जो पीछे हमने plants लगाए हैं उन पे भी हम लगाए देंगे और दोस्तों इसमें थोड़ा सा इस तरह से निशान डाल देंगे जिससे की जो golden texture होता है वो बना रहे हैं और सेम वैसे ही है इस पे भी हम golden color कर देंगे golden थोड़ा सा highlight के लिए और आप देख सकते हैं कि यह जो हमने पहले बनाया था और आपका यह दोनों एक ही में mix हो गए हैं अच्छे लग रहे हैं और जो दोस्तों हमने जहां पे जो सुराग बनाया था गड़ा बनाया था वहां पे हम अंदर थोड़ा सा कुछ भी कोई भी form या थर्मकोल या आप cardboard का टुपड़ा इसके अंदर लगा देंगे इस तरह से और यहां पर अब हम जो birds के babies हैं उनको बिठाएंगे तो थोड़ा सा glue gun आपको लगा कि इस तरह से बिठा देना होगा अगर दोस्तों आपके पास glue gun नहीं है तो आप ऐसे ही और नॉर्मली जो glue आपके पास available हो उससे भी आप लगा सकते हैं लेकिन दोस्तों उसकुत सूपने में थोड़ा सा time लगता है या फिर आप यहां पर double sided tape भी use कर सकते हैं और दोस्तों जो बड़ी बारी birds जो बड़ी bird ने बनाया थी उसको बच्चों के पास में हम यहां पर लगा देंगे तो यह रही छोटी वाली bird जहां पर हमने hole बनाया है वहां पर हम लगा देंगे इस तरह से तो आप देख सकते हैं friends यह हमारा कुछ शोपीज बनकर विल्कुल तयार हो चुका है तो आप इसे अपने table मे हैं या फिर अपनी दिवार पर या home decoration में कहीं भी इस्तमाल कर सकते हैं तो आप लोग दोस्तों नीचे comment करके हमें ज़रूर बताईएगा कि आपको यह वीडियो हमारी कैसी लगी है और आप देख सकते हैं friends यह शोपीज कितना ही ज़्यादा सुन्दर लग रहा है और दोस् तो मैं आपको बता दूं कि हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत सारी वीडियो है तो आप लोग देखना बिल्कूल मत भूलिए तो उन वीडियो से आपको कुछ मैया जरूर सेखने को मिलेगा सब्सक्राइब करते हैं यह वीडियो को पसंदा होगी अगर अच्छे लिएक जरूर कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दें और आएसे इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब् चैनल